सो गाइज अब लेक्चर नंबर थर्ड यहाँ पे कंटिन्यू कर रहे हैं हम लोग। वेक्टर जो हमने पढ़ा है उसकी प्रैक्टिस यहाँ पर कंटिन्यू कराऊँगा मैं। अब देखते हैं कि इस पर क्वेश्चन कैसे बनेंगे, वेक्टर पर हमारे जो क्वेश्चन हैं वो कैसे बनेंगे, ठीक ना। तो एक थोड़ा सा रिवीजन फिर से मिलेगा। तो जैसे देखिए प्रोडक्ट ऑफ वेक्टर की बात की तो प्रोडक्ट ऑफ वेक्टर में हमारे पास दो टाइप के प्रोडक्ट हुआ करते हैं। Product of the two vector scalar जिसको हम बोलते हैं डॉट प्रोडक्ट, और वेक्टर जिसको हम क्या बोलते हैं क्रॉस प्रोडक्ट, है ना। स्केलर या डॉट प्रोडक्ट अगर दो वेक्टर हैं जिसमें बीच में एंगल थीटा है तो इसको हम क्या पढ़ते हैं ए डॉट बी। क्या पढ़ते हैं A dot B. This is equal to mod A mod B cos theta, mod A mod B cos theta. You know कि थीटा की एक्यूट एंगल है तो थीटा कितना होता है जीरो से नाइन्टी के बीच में होता है, और एक्यूट एंगल क्या होता है पॉजिटिव होता है। क्या होता है पॉजिटिव। तो अगर आपके पास वेक्टर के बीच का एंगल जीरो से नाइन्टी के बीच में है तो जो आपका डॉट प्रोडक्ट आएगा वो क्या आएगा पॉजिटिव आएगा। क्या आएगा डॉट प्रोडक्ट पॉजिटिव। मतलब यदि थीटा लेस देन 90 डिग्री है आपके पास में तो जो ए डॉट बी आएगा वो आपका क्या होगा बेटा पॉजिटिव होगा। क्या होगा पॉजिटिव, बिकॉज कॉस थीटा क्या होगा पॉजिटिव होगा। अब मॉड ए मॉड बी तो पॉजिटिव होते ही ना, वो तो मैग्नीट्यूड है। ये सुनो, अगर थीटा आपका 90 डिग्री है तो कॉस 90 कितना होता है zero. So that time A dot B क्या हो जाएगा जीरो। मतलब यदि दोनों वेक्टर परपेंडिकुलर हो जाएँगे ना तो आंसर डॉट प्रोडक्ट कितना हो जाएगा जीरो। क्लियर है ना। और अगर थीटा ग्रेटर देन 90 डिग्री है, थीटा 90 डिग्री से बड़ा है तो 90 डिग्री मतलब सेकेंड क्वाड्रेंट में चला गया, तो सेकेंड क्वाड्रेंट के लिए कॉस थीटा क्या होता है निगेटिव। क्या हो जाएगा नेगेटिव। तो दैट सिचुएशन में ए डॉट बी क्या आ जाएगा बेटा निगेटिव आ जाएगा। क्या आ जाएगा नेगेटिव। तो ये देखा आपने एक्यूट एंगल के लिए कॉस थीटा की वैल्यू पॉजिटिव होगी, 90 डिग्री के लिए कितनी हो जाएगी जीरो हो जाएगी A dot B, and theta 90 से बड़ा तो कॉस थीटा कितना आ जाएगा निगेटिव आ जाएगा। तो ए डॉट बी क्या हो जाएगा निगेटिव। ये देखो यहाँ पे बड़ा है, है ना, तो निगेटिव आ जाएगा। क्लियर हो गया यस। तो आ, कुछ एग्जांपल्स की मैं बात कर दूं तो मैंने अभी बता दिया, वर्क जो होता है सॉरी स्केलर क्वांटिटी है, तो वर्क इज इक्वल टू क्या होता है फोर्स डॉट डिस्प्लेसमेंट। क्योंकि ये स्केलर प्रोडक्ट है तो जिनमें दो वेक्टर का मल्टीप्लाई करोगे तो जो क्वांटिटी जनरेट होगी वो क्या होगी स्केलर होगी। क्या होगी स्केलर। तो work is a scalar quantity, मगर ये किससे बना है फोर्स और डिस्प्लेसमेंट के डॉट प्रोडक्ट से। इसी तरीके से power is a scalar quantity that is the multiply dot product of force and velocity, force and velocity. तो ये दो पर न्यूमेरिकल बनते हैं बच्चों, इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। क्लियर है, बन जाएगा ना। सो, ये ये शीट दोनों हो चुकी है हमारी, डन डन। नेक्स्ट आते हैं, देखिए यूनिट वेक्टर का डॉट प्रोडक्ट मैंने आपको सिखा दिया है। I dot I cap definition से mod A mod B cos theta तो वन हो जाएगा सारा का सारा, बिकॉज खुद के साथ एंगल कितना है जीरो है ना। तो आई ये देखिए इस तरीके से चलता है, एक्स एक्सेस ये है, एक्स एक्सेस का यूनिट वेक्टर क्या होता है आई कैप, वाई एक्सेस का क्या होता है जे कैप यूनिट वेक्टर, और जेड एक्सेस का क्या होता है के कैप। सबके बीच में एंगल कितना होता है नाइन्टी डिग्री अगर अलग अलग एक्सेस की। अब खुद के साथ एंगल कितना होगा जीरो डिग्री, तो I dot I J dot J और के डॉट के कितना हो जाएगा वन हो जाएगा। और अगर आप I dot J J dot K और के डॉट आई करोगे तो कितना हो जाएगा जीरो, बिकॉज कॉस नाइन्टी मिल जाएगा यहाँ पे, कॉस नाइन्टी कितना हो जाएगा जीरो, तो सब कुछ क्या हो जाएगा जीरो हो जाएगा। डन ना, ईजी एकदम। चलिए अगर खुद का वेक्टर का डॉट प्रोडक्ट मल्टीप्लाई किया जाए A dot A equal to mod A mod A cos zero तो कितना हो जाएगा ए स्क्वायर।
Vector v dot vector v equal to कितना हो जाएगा? We square. कितना हो जाएगा? We square. तो एक बहुत बढ़िया कंसेप्ट है, मैं आपको यहाँ पे बताऊँ। जो एनर्जी होती है ना बेटा, energy equal to half m v square होती है, हाफ़ एम वी स्क्वायर. आपको क्या लिख सकते हो? वन अपॉइंट टू एम और वी स्क्वायर को क्या लिख सकते हो? V dot v, v dot v, क्योंकि मैग्नीट्यूड का स्क्वायर वेक्टर के स्क्वायर के क्या होता है? इक्वल होता है ना। अभी बताया ना कि किसी वेक्टर का स्क्वायर उसके मैग्नीट्यूड के स्क्वायर के इक्वल होता है। तो रिवर्सली अगर देखा जाए तो वी स्क्वायर को मैं वेक्टर we into we नहीं लिख सकता क्या?
Yes sir.
बिल्कुल लिख सकता हूँ। डॉट प्रोडक्ट को सेटिस्फाई करता है, मतलब A dot B equal to B dot A, commutative होता है डॉट प्रोडक्ट के लिए, है ना।
Yes sir.
हाँ, क्रॉस के लिए नहीं होता है, है ना। यस, डिस्ट्रीब्यूशन लॉ मैंने बता दिया था, A dot B plus C equal to A dot A dot B plus A dot C, मतलब डिस्ट्रीब्यूटिव रूल यहाँ पे अलाउड होता है, ठीक है ना। आ गया समझ में। नेक्स्ट बात करते हैं scalar product in term of component. तो दो आपने कंपोनेंट ले लिए हैं, A x A Y A Z, पहला वेक्टर ए का और बी वेक्टर का B x B Y B Z. यदि आपने दोनों को मल्टीप्लाई किया तो किस तरीके से होगा, देखो पहले A x A Y A Z ये रख दिया, B x B Y B Z, तो A x B x i cap dot i cap कितना हो जाएगा? One.
Yes sir.
But I cap जब जे कैप के साथ जाएगा तो कितना हो जाएगा? ज़ीरो। और आई कैप जब के कैप के साथ जाएगा तो कितना हो जाएगा? ज़ीरो। क्लियर हो गया ना। तो बाकी सारे जीरो जाएँगे, केवल सेम टू सेम बचेंगे, तो क्या रिजल्ट आएगा? A x B x plus A Y B Y plus A Z B Z. तो अभी मैं आपको जब प्रोडक्ट कराऊँगा, बहुत इंपॉर्टेंट है ये बच्चे, आपके एग्जाम में आता है। अगर आपके पास दो वेक्टर रहेंगे तो आपको डायरेक्टली क्या करना है, X X component, Y Y component, Z Z component का मल्टीप्लाई कर देना है। बोलो क्लियर है ना? तो बस आपको ऐसा कर देना है, ठीक है ना। चलिए देखिए अगला क्वेश्चन है, find the angle between the vector A and B where A equal to इतना, बी इक्वल टू इतना। तो बच्चों मैंने आपको बताया formula, A dot B equals to होता है mod A mod B cos theta. बोलो यस नो। तो एक काम करो, कॉस थीटा को रोक लो और यहाँ आ जाएगा ए डॉट बी अपॉन नीचे क्या मॉड ए और मॉड बी। तो ए डॉट बी कैसे निकलेगा, देखो दोनों वेक्टर ये दिया ये दिया, यस नो। डॉट प्रोडक्ट तो निकाल लोगे ना इनका, देखो same to same, I into I कितना माइनस वन हो जाएगा, इसका टू इंटू वन टू हो जाएगा और two minus one into minus two plus two हो गया, तो कितना आ गया ऊपर थ्री, और नीचे मॉड ए मॉड बी, नीचे मॉड ए मॉड बी। तो पहले वेक्टर का मैग्नीट्यूड देखो बेटा कितना आ गया रूट सिक्स, दूसरे का भी कितना आ गया रूट सिक्स, तो ऊपर थ्री नीचे रूट सिक्स रूट सिक्स कितना आ गया वन बाई टू, मतलब cos theta equal to one by two, theta one by two कितनी डिग्री पे होता है सिक्सटी डिग्री पे, तो आंसर थीटा इक्वल टू कितनी डिग्री, एकदम सिंपल है, बहुत ही ईजी है।
Sixty degree.
बोलो डन ना, सिंपल एकदम। चलो <coughs> अगला क्वेश्चन, यार ये क्वेश्चन बहुत एग्जाम में आता है। कह रहा है if vector A and B are perpendicular to each other, ये परपेंडिकुलर का साइन है, किसका साइन है परपेंडिकुलर। कह रहा है कि find the right value of lambda. भाई जब परपेंडिकुलर है तो ए डॉट बी कितना होगा, जीरो होगा, ये तो अपन जानते हैं।
Zero होगा।
तो इसका इसके साथ डॉट प्रोडक्ट कितना हो जाएगा जीरो। वैल्यू पुट कर दो three into one three, one into lambda lambda and minus three into minus two minus six हो गया equal to zero. So answer lambda equal to कितना हो गया माइनस नाइन। बोलो बन जाएगा ना बच्चों, एकदम ईजी यार, ऐसे क्वेश्चन आते हैं। अगला क्वेश्चन देखो, आहा कितना प्यारा क्वेश्चन है, सिंपल एकदम। ए इतना दिया बी इतना दिया, then find the value of A plus three B dot two A minus B. तो मतलब पहले ए प्लस थ्री बी बनाओ तसल्ली से, ये देखो ए और इसमें थ्री के साथ बी का मल्टीप्लाई करके बन गया ए प्लस थ्री बी समझ में आया ना?
Yes sir.
भाई ए दिया था थ्री के साथ बी का मल्टीप्लाई करके पहला वेक्टर क्या जनरेट हो गया? ए प्लस थ्री बी और ऐसे टू ए माइनस बी बनाना है दूसरा वेक्टर, ये देखो टू ए माइनस बी तो ये ए से टू का मल्टीप्लाई करके टू ए और माइनस बी ये हो गया। बोलो ये सुनो अब इन दोनों का क्या करना है? डॉट प्रोडक्ट क्या करना है? डॉट प्रोडक्ट तो ये दोनों का डॉट प्रोडक्ट कर दिया, आंसर आ गया। बोलो बन जाएगा ना?
Yes sir.
कोई दिक्कत?
No sir.
चलिए अगला। If two vector A and B sum A if for two vectors A and B and sum A A plus B है ना इज परपेंडिकुलर इज क्या है? Perpendicular to difference A minus B find their magnitude भाई सिंपल है। कह रहा है कि ए ए प्लस बी और ए माइनस बी दोनों एक दूसरे के परपेंडिकुलर तो भैया दोनों का डॉट प्रोडक्ट कितना होगा? ज़ीरो होगा। आप खोल दो इसको। ए डॉट ए क्या होगा? ए का स्क्वायर ए डॉट बी हो जाएगा ए डॉट बी माइनस का और बी डॉट ए कितना हो जाएगा? बी डॉट ए बोले सुनो और अभी आपने पढ़ा है कि ए डॉट बी और बी डॉट ए दोनों क्या होते हैं? इक्वल होते हैं। हाँ जी।
Yes.
अब ये एक प्लस का एक माइनस का, जब इक्वल है दोनों एक दूसरे कैंसिल कर देंगे और ये हो गया माइनस बी डॉट बी ये सुनो सो वेक्टर का स्क्वायर इक्वल टू वेक्टर के मैग्नीट्यूड का square A square minus B square equal to zero this means A square equal to कितना? बी स्क्वायर तो अंडर रूट ले लो मतलब mod of A equal to mod of B clear हो गया?
Yes.
बन जाएगा ना?
Yes.
एनी प्रॉब्लम सो दोनों के मैग्नीट्यूड क्या होंगे? इक्वल होंगे। दोनों के मैग्नीट्यूड क्या होंगे? इक्वल होंगे। अगला क्वेश्चन देखिए। If this vector is perpendicular to this vector then find the value of alpha लियो भाई साहब, बहुत सिंपल क्वेश्चन अभी कराया। दोनों वेक्टर एक दूसरे के परपेंडिकुलर तो dot product equal to zero alpha की वैल्यू फाइंड कर लो एकदम बच्चों वाला question
Yes.
three vector A B C satisfy the relation A dot B equal to zero and A dot C equal to zero then vector A is parallel to कह रहा है कि A dot B equal to zero A dot B equal to zero भाई देखो A dot B equal to zero मतलब ए किसके परपेंडिकुलर है? बी के।
ठीक है।
और A dot C equal to zero मतलब ए किसके परपेंडिकुलर है?
ठीक है।
सी के। ठीक ना? मतलब कुछ ऐसा हो रहा है, ये देखो ए है ये, बोलो हाँ है ना?
Yes sir.
और ए जो है, अब कह रहा है then A is parallel to then A is parallel to A B के परपेंडिकुलर तो ये ए हो गया। देखो इस प्लेन में सपोज़ बी जा रहा है, क्या जा रहा है इस प्लेन में? बी और इसी प्लेन में क्या जा रहा है? सी जा रहा है, समझ गए ना? तो ये बी और सी मतलब कुछ ऐसा समझो, ये बी है और ये सी है, ये बी है और ये क्या है? ये बी और सी का एक प्लेन है जिसपे ज़मीन पे आपके पैर रखे हुए हैं, बोलो हाँ है ना?
Yes.
और आपका पैर जो है ये वेक्टर ए है, क्या है वेक्टर? अब आपका पैर देखो ज़मीन के इस इस पे भी परपेंडिकुलर है और इस पे भी परपेंडिकुलर है, दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है? दिख रहा है ना? मतलब बी और सी दोनों पर ही क्या है? परपेंडिकुलर है। तो वेक्टर ए बी और सी पर क्या है? परपेंडिकुलर है। ये सुनो, अब कह रहा है वेक्टर बी ए किसके पैरेलल होगा? वेक्टर ए किसके पैरेलल होगा? तो ध्यान से देखो, अगर आप बी को सी की तरफ़ या सी को बी की तरफ़ रोटेट करो तो आपको मैंने पढ़ाया है बी क्रॉस सी। क्या पढ़ा है? बी क्रॉस। तो बी क्रॉस सी का जो वेक्टर जनरेट होगा वो बी और सी दोनों के प्लेन के परपेंडिकुलर जनरेट होता है। ये सुनो, क्योंकि क्रॉस प्रोडक्ट में जो वेक्टर जनरेट होता है वो दोनों ही वेक्टर के परपेंडिकुलर जनरेट होता है। ये सुनो, तो अब ये जो वेक्टर निकलेगा बी क्रॉस सी, वो क्या होगा? वेक्टर ए के पैरेलल होगा। क्या वेक्टर ए के पैरेलल? तो बोल रहा है कि वेक्टर ए के पैरेलल वेक्टर कौन होगा? आंसर क्या होगा? बी क्रॉस। समझ में आया?
Yes sir.
क्लियर हो गया भाई?
Yes.
वेक्टर ए के पैरेलल कौन सा होगा? तो वेक्टर ए के पैरेलल कौन होगा? बी और सी दोनों के परपेंडिकुलर, और बी और सी दोनों के परपेंडिकुलर वेक्टर क्या होगा? बी क्रॉस सी। क्योंकि हमने पढ़ रखा है कि अगर आप ए को बी की तरफ रोटेट करते हो तो वेक्टर क्या बनता है? ए क्रॉस बी। वो जो ए के भी परपेंडिकुलर होता है, बी के भी परपेंडिकुलर होता है।
Perpendicular.
समझ गए ना?
Yes sir.
हाँ, तो थर्ड जो वेक्टर होता है दोनों के परपेंडिकुलर प्लेन में हुआ करता है। <coughs> एप्लीकेशन की बात कर लेते हैं। <coughs> बेटा देखिए, work is equal to force dot displacement equal to mod F mod R cos theta, power is equal to F dot V that is equal to mod F mod V cos theta. Electric flux class twelfth का है E dot A and magnetic flux class twelfth का है बी डॉट ए। क्लियर आ गया? यूनिट वेक्टर मैंने आपको बताया था, unit vector equal to given vector की डायरेक्शन में यूनिट वेक्टर होता है। तो अगर A cap equal to vector A upon mod A and B cap equal to vector B upon mod B. बोलो यस और नो।
Yes.
कंपोनेंट की बात कर लेता हूं, तो यदि ये वेक्टर कंपोनेंट आपके पास में ए है, क्या है बेटा?
A.
ए। अब एक्चुअली मैंने इसको ऐसे बनाया था, इसने उल्टा बनाया, तो ए का थीटा की डायरेक्शन में जो कंपोनेंट टूटता है वो क्या होता है? ए कॉस थीटा। क्या टूटता है?
A five.
A cos theta. Clear हुआ? ए का थीटा की डायरेक्शन में जो कंपोनेंट टूटता है वो क्या होता है? ए कॉस थीटा। ठीक है ना? चलिए, तो अब हम निकाल रहे हैं component of a vector A along B, component of a vector along B. तो ध्यान से देखिए, ये ए वेक्टर है, अब थोड़ा सा समझना पड़ेगा यहाँ पे, अच्छे समझिए। हाँ चलिए, component of a vector A along B, बेटा ये ए वेक्टर है, बोलो हाँ।
Yes.
अब ए वेक्टर का वेक्टर बी के अलोंग अपन को कंपोनेंट निकालना, बी के अलोंग कंपोनेंट। तो कंपोनेंट निकालने के लिए क्या करो, सामने वाले वेक्टर से परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दो, परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दो, यस और नो, ऐसे ही तो कंपोनेंट निकलता है।
Yes.
तो बेटा ए का ये थीटा की डायरेक्शन में जो कंपोनेंट गिरेगा क्या होगा? बी ए कॉस थीटा। क्या होगा? बोलो, होगा कि नहीं होगा?
Yes.
तो हमको क्या निकालना है? ए कॉस थीटा। क्या निकालना है?
A five.
A cos theta. आप इसको ऐसे समझ लो, ऐसे आपको क्या ऐसे दिख रहा होगा ना तो आपको प्रॉब्लम हो रही होगी, आप इसको ऐसे समझो। चलिए ये देखिए, ये वेक्टर ए है, ये क्या है? वेक्टर ए, और ये जा रहा है vector B, vector B. B की डायरेक्शन में ए का जो कंपोनेंट गिरेगा, ये थीटा डायरेक्शन है, तो ये होगा कि नहीं होगा बताइए? कंपोनेंट ए का जो गिरेगा वो ये होगा कि नहीं होगा? इसको मैं मान लेता हूं एक्स, क्या मान लेता हूं? एक्स। अब चलिए देखते हैं, ट्रिग्नोमेट्री लगाते हैं, तो cos theta is equal to base upon hypotenuse. Base कितना है? एक्स, और हाइपोटेनस कितना है बेटा इसका? मॉड ए।
Mod A.
तो भैया x इक्वल टू कितना हो गया? ए कॉस थीटा। तो सीधी सीधी बात है ना कि थीटा के डायरेक्शन में जो कंपोनेंट गिरता है वो क्या होता है? ए कॉस थीटा। तो ये देखिए ये वेक्टर है और थीटा के डायरेक्शन में जो कंपोनेंट गिरा वो क्या हो गया? ए कॉस थीटा। बोलिए हाँ है ना। अब ए तो ए है, अब कॉस थीटा की वैल्यू क्या पढ़ रखी है हम लोगों ने? A dot B upon mod A mod B पढ़ी है ना। तो ए कॉस थीटा यानी ए और कॉस थीटा की value vector A dot vector B upon mod A mod B. बोलो यस और नो। सो मॉड ए से मॉड ए क्या हो गया? कैंसिल। क्या बच गया? Only A dot B upon mod B. क्या बन गया? ए डॉट बी अपॉन, बचा कि नहीं बचा? तो आंसर जो जो कंपोनेंट होगा, कंपोनेंट को क्या बोलते हैं? प्रोजेक्शन। क्या बोलते हैं? Projection of vector A on vector B, vector A on vector B कितना आएगा? A dot B upon mod B. समझ में आ गया ना? तो इसको क्या लिख सकते हैं? बी कैप भी तो लिख सकते हैं ना इसको।
Yes sir.
तो क्या हो गया? A dot B cap, A dot B cap. तो बेस्ट तरीका इसको याद रखने का मैं बता दूँ, दोनों वेक्टर का डॉट प्रोडक्ट अपॉन जिसके ऊपर आपने प्रोजेक्शन डाला है उसका मैग्नीट्यूड। दिख गया?
Yes sir.
ये देखो vector A dot vector B upon mod B, मतलब दोनों का डॉट प्रोडक्ट और नीचे जिस पर आपने प्रोजेक्शन डाला उसका मैग्नीट्यूड। क्लियर है भाई?
Yes sir.
चलिए आइए देखते हैं। कह रहा vector component of vector A along B, तो अभी तो निकाल लिया हम लोगों ने। Vector component of A along B है ना, तो vector component of A along B अभी आपने देखा projection of A along B, ये देखिए ये निकाला मैंने पहले, ये निकाला projection of A along B, क्या बताया था? A dot B upon mod of B, इसको क्या लिख सकते हैं? ए डॉट बी कैप, बोलिए ऐसे ना, ये हो गया।
Yes sir.
और दूसरा projection of B along A, B along A, तो दोनों का dot product A dot B upon mod of A, इसको क्या बन जाएँगे? A, A cap dot B, ठीक है ना। तो कोई ज़्यादा चिंता की बात नहीं है, ये हमने निकाल दिया है ना।
Yes sir.
बोलिए बन जाएगा ना?
Yes sir.
हाँ, तो हाँ दोनों चीज़ें हमने कर ली हैं, ए का बी के अलोंग कंपोनेंट और बी का ए के अलोंग कंपोनेंट। क्लियर है बेटा?
Yes sir.
चलिए ठीक है, बहुत बढ़िया है। हाँ, projection of A on B that mean take component of A on B, भाई सीख तो लिया, ए का बी पर प्रोजेक्शन, ए का बी पर प्रोजेक्शन, ये ए है और ये क्या है? बी है। तो भाई साहब ए का बी पर प्रोजेक्शन क्या टूटेगा? ए कॉस थीटा। क्या टूटेगा?
एक बार
ए कॉस थीटा। तो ये A cos theta cos theta की वैल्यू रख दी, बार बार वही चीजें आ रही हैं बार बार, है ना। तो ए डॉट बी क्लियर हो गया ना? Yes. Projection of B on A, यार फिर से वही चीज आ गई है, बी ऑन ए प्रोजेक्शन मैंने फिर बता दिया है कि vector B dot vector A upon mod of A, mod of A, ये सुनो, बी का ए पर प्रोजेक्शन, दोनों का डॉट प्रोडक्ट और मॉड ऑफ ए दोनों को ये मर्ज कर लो तो क्या बन जाएगा? B dot A cap, B dot A cap, इसी को क्या लिख सकते हैं? A cap dot B, A cap dot B. तो ये क्या है? बी का ए पर प्रोजेक्शन, बी का ए पर प्रोजेक्शन, समझ गया ना?
प्रोजेक्शन। Yes sir.
क्या होगा? बी कॉस थीटा। क्या होगा? बी कॉस, भाई ये बी जा रहा है, ए पर प्रोजेक्शन खींचोगे तो क्या निकलेगा?
B cos
ये बी कॉस थीटा, समझ में आ गया ना?
theta. Yes sir.
एनी प्रॉब्लम?
चलिए अगला देखिए क्वेश्चन है, find projection of this on this. So simple, अभी मैंने बताया फॉर्मूला, इसका इस पर तो ऊपर दोनों का डॉट प्रोडक्ट, हाँ या ना, और नीचे क्या, नीचे वाले का मैग्नीट्यूड। समझ में आ गया? तो A dot B upon mod of B कर लोगे ना, ये दोनों का ऊपर dot product upon mod of B, तो ये आंसर आ गया, ठीक है ना।
Yes sir. Yes.
चलिए ठीक है, तो गाइज यहाँ तक हमारा काम कंप्लीट होता है वेक्टर का, डॉट प्रोडक्ट स्केलर प्रोडक्ट के सारे एप्लीकेशन यहाँ पर मैंने करा दिए हैं, ठीक है ना।
Yes.